हेलो स्टूडेंट्स, प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि ग्रुप 16 एलिमेंट्स में जितने सारे टॉपिक थे सब समाप्त हो चुका था। अब हम लोग इस वीडियो से अध्ययन करेंगे ग्रुप 17 एलिमेंट्स के बारे में। ग्रुप 17 एलिमेंट्स को हेलोजन्स भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो एलिमेंट्स हैं वह सब का सब साल्ट फॉर्मेशन करने में पार्टिसिपेट होते हैं, इसलिए हेलोजन्स का मतलब ही कहा जाता है साल्ट फॉर्मेशन करने वाला एलिमेंट। अब ग्रुप 17 एलिमेंट्स में कौन-कौन से एलिमेंट हैं? तो वह हैं fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine. इस ग्रुप में हम लोग यही सब एलिमेंट्स के कुछ गुणों के बारे में और कुछ कंपाउंड्स के फॉर्मेशन और उसके कुछ यूजेज के बारे में अध्ययन करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस ग्रुप का पहला टॉपिक जो कि है अकरेंस यानी उपस्थिति, कि ग्रुप 17 एलिमेंट्स हमारे पृथ्वी के सतह पर किस रूप में विद्यमान या उपस्थित होते हैं। फ्लोरीन जो कि पहला एलिमेंट है ग्रुप 17 का, कि fluorine is the thirteenth most abundant element on the earth crust, कि फ्लोरीन हमारे पृथ्वी के सतह पर तेरहवां सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला तत्व है। Which are found in the form of, जो पाया जाता है किस रूप में, तो कैल्शियम फ्लोराइड के रूप में, इसको बोलते हैं एपेटाइट, एपेटाइट के रूप में या तो क्रायोलाइट के रूप में। उसके बाद ग्रुप 17 का जो दूसरा तत्व है, एलिमेंट है, वह है क्लोरीन, कि chlorine is the twentieth most abundant element on the earth crust. कि क्लोरीन जो है सो हमारे पृथ्वी के सतह पर पाए जाने वाला सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला बीसवां तत्व है। Which are found in the form of, जो पाया जाता है NaCl के रूप में या तो कार्नेलाइट के रूप में। और ग्रुप 17 का जो तीसरा और चौथा तत्व है, एलिमेंट है, वह है ब्रोमीन एंड आयोडीन। तो bromine and iodine are found in sea water and sea animals in the form of salt, कि ब्रोमीन और आयोडीन जो है सो समुद्री पानी और समुद्री जीवों में पाया जाता है किस रूप में, तो in the form of salt, salt के रूप में पाया जाता है। यह था आपका ऑकरेंस ऑफ ग्रुप 17 एलिमेंट्स या तो हेलोजेंस। उसके बाद है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कि ग्रुप 17 एलिमेंट्स का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा। The general electronic configuration of group 17 elements are N S two N P five, कि ग्रुप 17 एलिमेंट्स का जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वह होता है N S two N P five, जहाँ पर एन क्या इंडिकेट कर रहा है तो नंबर ऑफ वैलेंस सेल, कि आखिरी वैलेंस ऑर्बिट कौन सा है उस एलिमेंट का, उसको इंडिकेट करेगा। और जो भी वैलेंस सेल होगा उसमें एस सब सेल में दो ही इलेक्ट्रॉन होगा और पी सब सेल में पाँच ही इलेक्ट्रॉन होगा। इसको हम लोग देख सकते हैं ग्रुप 17 एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से।
जो कि पहला है फ्लोरीन का। फ्लोरीन एटॉमिक नंबर नाइन यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या नाइन, इसका नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन लिखा गया। हीलियम में दो इलेक्ट्रॉन, टू एस में दो और टू पी में फाइव। फ्लोरीन का वैलेंस सेल को क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। और सेकेंड वैलेंस सेल जो है उसमें एस सब सेल में दो इलेक्ट्रॉन है और पी में पाँच सब सेल है, पाँच इलेक्ट्रॉन है, यानी टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा? सात, और वैलेंसी कितना हो जाएगा? एक। उसी तरह से क्लोरीन का भी लिखा गया नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, नियॉन में दस electron, three S two, three P five. Chlorine का वैलेंस सेल है थर्ड और इसमें एस सब सेल में भी दो इलेक्ट्रॉन और पी सब सेल में भी पाँच इलेक्ट्रॉन है। उसी तरह से ब्रोमीन का है argon eighteen, four S two, three D ten, four P five, इसका वैलेंस सेल चौथा है और इसके एस में दो इलेक्ट्रॉन, पी में पाँच इलेक्ट्रॉन है। उसी तरह से आयोडीन और एस्टेटिन का भी है, एस्टेटिन का भी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है और आयोडीन का भी नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन दोनों को लिखा गया है और दोनों का वैलेंस सेल देखो, आयोडीन में है five S two, five P five और एस्टेटिन में six S two and five sorry six P five. यह था आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। उसके बाद है atomic and ionic radii. Atomic and ionic radii का जब हम लोग बात करते हैं तो जब भी हम लोग ग्रुप सेवनटीन के ग्रुप में फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ जाते हैं, बढ़ते हैं आगे की तरफ, फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ, तो atomic and ionic radii increase होता है, बढ़ता है। ऐसा क्यों होता है? तो due to increase in number of shell. Number of shell के बढ़ने के कारण atomic and ionic radii fluorine से आयोडीन की तरफ बढ़ता है। इसको हम लोग देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से कि कैसे फ्लोरीन से क्लोरीन की तरफ बढ़ते हैं, ब्रोमीन की तरफ बढ़ते हैं, आयोडीन की तरफ बढ़ते हैं, तो नंबर ऑफ सेल बढ़ता है। अभी हम लोगों ने देखा था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब ध्यान से देखो कि फ्लोरीन में वैलेंस सेल सेकेंड ही है, जबकि क्लोरीन का वैलेंस सेल थर्ड है और ब्रोमीन का वैलेंस सेल चौथा है। यानी कि जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं फ्लोरीन से क्लोरीन की तरफ, ब्रोमीन की तरफ, तो वैसे वैसे नंबर ऑफ सेल भी जो है सो बढ़ रहा है, क्योंकि इसमें दो ही सेल था, इसमें तीन है, इसमें चार है। इसी के कारण से इसका साइज भी बढ़ रहा है। तो वही लिखा गया है कि जब हम लोग एटॉमिक एंड आयोनिक रेडिया की बात करें तो ग्रुप में फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ बढ़ता है या क्यों? क्योंकि फ्लोरीन के बाद जो एलिमेंट्स है उसमें नंबर ऑफ सेल्स ज़्यादा होता है। उसके बाद है आयनाइजेशन इंथैल्पी। आयनाइजेशन इंथैल्पी का मतलब होता है कि किसी भी तत्व के एलिमेंट के वैलेंस सेल से एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितना एनर्जी हम लोग को देना पड़ता है उसी को कहते हैं आयनाइजेशन इंथैल्पी, जो कि ग्रुप सेवनटीन में फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ घटता चला जाता है।
क्यों? तो due to increase in atomic size. इसको इस तरह से समझते हैं कि सपोज कि फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन चारों का चारों जो है सो एक छोटा सा लकड़ी है, लकड़ी है जिस जो कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में सजाया गया है। यह छोटा लकड़ी है, इससे थोड़ा बड़ा है, इससे थोड़ा यह बड़ा है और सबसे बड़ा है आयोडीन। अब कौन से लकड़ी को तोड़ना आसान होगा? तो जो ज़्यादा बड़ा होगा आयोडीन को तोड़ना आसान होगा। आसान होगा कहने का मतलब क्या होगा कि एनर्जी कम लगेगा। तो सेम यहाँ पर है कि जैसे जैसे फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ बढ़ते हैं तो साइज बढ़ता है, तो तोड़ना भी तो आसान होगा। तोड़ना आसान होगा मतलब एनर्जी कम लगेगा। वही लिखा गया है कि ionization enthalpy decreases from chlorine to iodine. क्यों? तो due to increase in atomic size. उसके बाद है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का दूसरा नाम है इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। मतलब होता है इसका कि किसी भी एलिमेंट के वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन बाहर से डालने में जितना एनर्जी बाहर निकलता है उसी को कहते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या तो इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, जो कि ग्रुप 17 में फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ घटता है। क्यों? तो due to increase in atomic size, atomic size के बढ़ने से। हावेवर फिर भी fluorine has less electron affinity than chlorine. फिर भी फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होता है क्लोरीन से। ऐसा क्यों होता है? तो देखते हैं। सबसे पहले अभी जो हम लोगों ने देखा था कुछ देर पहले कि हम लोगों ने भी देखा कि फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होता है, लेकिन हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा कि फिर भी फ्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है वह कम होता है किससे? तो क्लोरीन से। कहने का मतलब हुआ कि फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी इस ट्रेंड में ज़्यादा है क्लोरीन से, लेकिन इन जनरल जब देखा गया साइंटिफिक, साइंटिफिकली उसको ऑब्जर्व किया गया तो पाया गया कि नहीं, फ्लोरीन का ज़्यादा नहीं होता है, क्लोरीन का ज़्यादा होता है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी फ्लोरीन से। यह क्यों होता है? तो because, क्योंकि of a small atomic size of fluorine atom. Fluorine atom के साइज छोटा होने के कारण which causes electron inter electronic repulsion, कि फ्लोरीन का साइज छोटा होने के कारण उसमें जो है इलेक्ट्रॉन्स आपस में रिपेल करने लगते हैं, तनाव उत्पन्न हो जाता है इलेक्ट्रॉन्स के बीच में, जिसके कारण फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम हो जाता है क्लोरीन की तुलना में। यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव एफिनिटी कम होता है क्लोरीन से, क्यों? तो यही आंसर लिख देना है, क्योंकि फ्लोरीन का साइज छोटा होता है जिसके कारण उसके इलेक्ट्रॉन्स के बीच में रिपल्सन होना स्टार्ट हो जाता है।
उसके बाद है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है कि किसी एटम या एलिमेंट का वह गुण या तो क्षमता जिससे किसी दूसरे एटम के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ आकर्षित करे, और यह क्षमता ग्रुप 17 में फ्लोरीन के पास सबसे ज़्यादा, उससे कम क्लोरीन, उससे कम ब्रोमीन और सबसे कम आयोडीन के पास होता है। कहने का मतलब from fluorine to iodine electronegativity decreases. क्यों होता है? तो due to increase in atomic size. Atomic size बढ़ेगा तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का पावर घटेगा। यह था कुछ general properties of group 17 elements. उसके बाद अगला टॉपिक है जो कि है फिजिकल प्रॉपर्टीज। फिजिकल प्रॉपर्टीज भौतिक गुणों के बारे में अध्ययन करेंगे कि fluorine and chlorine are gases, कि फ्लोरीन और क्लोरीन गैस के रूप में पाया जाता है जबकि ब्रोमीन लिक्विड के रूप में पाया जाता है और आयोडीन एक सॉलिड के रूप में पाया जाता है। दूसरा है fluorine, chlorine, bromine are non metals. Fluorine, chlorine, bromine जो है अधातु है जबकि आयोडीन जो है सो सेमी मेटल है, अर्ध धातु है। इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, क्या कह सकते हैं, देयरफॉर इसलिए the metallic character increases down the group. इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि धातु का गुण जो है सो फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ आते आते बढ़ता है। तीसरा है melting point and boiling point increases down the group, कि फ्लोरीन से आयोडीन की तरफ आते आते उसका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता है। क्यों? तो due to increase in van der Waals force of attraction, कि एटम्स के बीच में van der Waals force of attraction यानी कि इंटरमोलिकुलर, यानी कि मॉलिक्यूल्स के बीच में, इलेक्ट्रॉन्स के बीच में, एटम्स के बीच में आकर्षण बल बढ़ने के कारण इसका मेल्टिंग और boiling point from fluorine to iodine बढ़ता चला जाता है। यह था physical properties of group 17 elements. अब अभी जो हम लोगों ने टॉपिक पढ़ा, जितना भी टॉपिक पढ़ा, उससे कुछ क्वेश्चंस के बारे में डील करते हैं। जो कि पहला क्वेश्चन है कि halogens have maximum negative electron gain enthalpy in the respective periods of periodic table why. कि हेलोजन के पास इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी बहुत ही कम होता है अपने ही पीरियड में। पीरियोडिक टेबल में जितने सारे पीरियड्स हैं उसमें सबसे कम होता है हेलोजन्स का इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। तो ऐसा क्यों होता है उसका आंसर देना है कि इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी का मतलब हम लोग क्या था कि इलेक्ट्रॉन को डालने में जितना एनर्जी निकले उसी को कहते हैं इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी। तो बोल रहा है कि हेलोजन्स का इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कम होता है, मतलब हेलोजन्स इलेक्ट्रॉन कम गेन करता होगा, इसीलिए एनर्जी कम निकलता होगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी का मतलब है इलेक्ट्रॉन को गेन करो, एनर्जी रिलीज करो।
तो इलेक्ट्रॉन जितना ज़्यादा गेन करेगा उतना ज़्यादा एनर्जी रिलीज करेगा, अगर इलेक्ट्रॉन कम गेन करेगा तो एनर्जी कम रिलीज करेगा। तो बोल रहा है कि हेलोजन्स का इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सबसे कम होता है, क्यों? इसका मतलब हुआ कि वह इलेक्ट्रॉन कम गेन करता होगा तो एनर्जी जो है सो कम छोड़ता होगा। अब इलेक्ट्रॉन कम गेन क्यों करता है? क्योंकि अगर हेलोजन्स का कॉन्फ़िगरेशन फिर से ध्यान लगाओगे तो उसमें वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन था, तो ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए मात्र एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, अब एक से ज़्यादा तो ले नहीं सकता है, तो एक ही इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो एनर्जी भी उतना ही रिलीज करेगा, ज़बरदस्ती दो या तीन इलेक्ट्रॉन तो गेन करेगा नहीं क्योंकि ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी के कारण से, क्योंकि उसका साइज छोटा है और एक ही इलेक्ट्रॉन को गेन करके अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर पा रहा है, जिसके कारण से इसका इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सबसे कम होता है। अब देखते हैं आंसर क्या होगा कि halogens have the smallest size, कि हेलोजन्स का साइज सबसे छोटा होता है इन द रिस्पेक्टिव पीरियड, कि पीरियोडिक टेबल में जितने भी पीरियड्स हैं जिसमें से हेलोजन का साइज सबसे छोटा होता है, एंड देयरफॉर इसलिए high effective nuclear charge, size छोटा होता है लेकिन इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होता है, जिसके कारण से उसका न्यूक्लियर जो न्यूक्लियस का चार्ज है वो बढ़ जाता है। एज ए कॉन्सिक्वेंस, इसके फलस्वरूप they readily accept one electron to acquire noble gas configuration, जिसके कारण से सिर्फ हेलोजन एक ही इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके जो है सो अपना नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को कंप्लीट कर लेता है, जिसके कारण से कम एनर्जी रिलीज करता है और इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कम होता है। दूसरा क्वेश्चन है, although electron gain enthalpy of fluorine is less negative as compare to chlorine, कि चूंकि फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कम होता है क्लोरीन से, फिर भी fluorine is a stronger oxidising agent than, फिर भी फ्लोरीन ज़्यादा स्ट्रॉन्गर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्लोरीन से, क्यों? ऑक्सीडेशन का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को रिलीज करना, और ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब होता है कि खुद रिड्यूस करेगा यानी इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा। तो बोल रहा है कि फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कम होता है, मतलब वह इलेक्ट्रॉन जो है सो कम गेन कर सकता है क्लोरीन के तुलना में, फिर भी वह स्ट्रॉन्गर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। दोनों को ध्यान से समझो, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब खुद रिड्यूस होना, रिड्यूस होना यानी इलेक्ट्रॉन को लेना, तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा उतना ज़्यादा पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। लेकिन फ्लोरीन का इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कम होता है यानी इलेक्ट्रॉन कम ले सकता है, फिर भी बोल रहा है कि फ्लोरीन जो है सो ज़्यादा मजबूत ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा क्लोरीन से। ऐसा क्यों होगा? इसका कारण है low dissociation enthalpy of fluorine atoms, F F bond, कि अगर फ्लोरीन एटम को तोड़ते हैं तो उसके तोड़ने में कम एनर्जी लगता है क्लोरीन की तुलना में, यह पहला रीजन है। और दूसरा रीजन है high hydration enthalpy. Hydration enthalpy का मतलब होता है कि जब हम लोग फ्लोरीन एटम को वाटर में डुबाएंगे तो वाटर के साथ अभिक्रिया करने के दौरान जितना एनर्जी बाहर निकलेगा वह काफ़ी ज़्यादा होता है फ्लोरीन की तुलना में एज कंपेयर टू क्लोरीन। तो यह दोनों आंसर था आपका इस क्वेश्चन का।
यह था आपका ग्रुप 17 एलिमेंट्स का general characteristics and physical property और उससे कुछ क्वेश्चंस। अगले वीडियो में हम लोग इस ग्रुप के chemical प्रॉपर्टीज़ के और कुछ कंपाउंड्स के फॉर्मेशन के बारे में अध्ययन करेंगे।